नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम समाचार पत्रों में प्रकाशित उन संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे जो परीक्षा के दृष्टिकोण से उपयोगी हैं। इस क्रम में वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि क्या आप मानते हैं कि भारतीय लोकतंत्र में असहमति के अधिकार के साथ कर्तव्य के मध्य संतुलन की आवश्यकता है? यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है, यह प्रश्न संबंधित है आज के संपादकीय से। आज तीन संपादकीय को शामिल किया गया है, जिसमें पहला संपादकीय है Four for One और इस संपादकीय को लिया गया है हिंदू से और यह संपादकीय अंतर्राष्ट्रीय संबंध के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है the hole in the middle, इसे भी लिया गया है the Hindu newspaper से और यह संपादकीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है आंदोलन की जगह, इसे लिया गया है जनसत्ता से और यह संपादकीय राज व्यवस्था के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस संपादकीय में इनपुट के रूप में दैनिक जागरण का संपादकीय भी शामिल है। तो चलिए देखते हैं एक एक संपादकीय को विस्तार के साथ, लेकिन उससे पहले कल जो प्रश्न आपसे पूछा गया था उसका सही जवाब देखते हैं। प्रश्न है कि सिरोसिस से निम्न में से कौन सा अंग प्रभावित होता है? Option A liver, B lungs, C हृदय और डी छोटी आंत। इसका सही जवाब है लीवर या यकृत। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने संपादकीय की ओर। आज का जो पहला संपादकीय है इसका शीर्षक है Four for One और इस संपादकीय का आधार है 6 अक्टूबर को हुई क्वाड की टोक्यो वार्ता। क्वाड यानी कि क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग। क्वाड में चार देश शामिल हैं जो हैं अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत। और अगर हम क्वाड के ओरिजिन को ढूंढें तो उसका ओरिजिन है 2004 ईस्वी में आई हुई सुनामी। 2004 में सुनामी जब आई थी तब सुनामी से प्रभावित क्षेत्रों में राहत एवं बचाव के कार्य को करने के लिए ये चारों देश एक मंच पर शामिल हुए और चारों देशों ने कुशलतापूर्वक राहत एवं बचाव का कार्य किया। इसे देखते हुए जापान के तत्कालीन प्रधानमंत्री शिंजो अबे के दिमाग में हिंद प्रशांत अवधारणा आई।
और उसकी उसी वर्ष 2007 ईस्वी में वार्षिक मालाबार नौसेना अभ्यास में भारत की ओर से जापान, सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया को आमंत्रित किया गया। यह जो वार्षिक मालाबार नौसेना अभ्यास है, इसे प्रारंभ किया गया था उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में और यह भारत और अमेरिका के बीच एक वार्षिक नौसेना अभ्यास है। लेकिन उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय पटल पर जो राजनीतिक परिवर्तन हुए, तो उन राजनीतिक परिवर्तनों के कारण अगले सात वर्षों में लगभग क्वाड निष्क्रिय रहा, लेकिन 2014 ईस्वी से पुनः क्वाड सक्रिय हो गया। 2015 ईस्वी में मालाबार अभ्यास में जापान को शामिल किया गया। 2019 ईस्वी की न्यूयॉर्क बैठक हुई क्वाड के विदेश मंत्रियों के बीच और 2020 में इसकी पूरी संभावना है कि मालाबार अभ्यास में ऑस्ट्रेलिया शामिल हो। अब क्वाड की सक्रियता का एक और प्रमाण है हालिया टोक्यो वार्ता, जो 6 अक्टूबर को टोक्यो में क्वाड के जो देश हैं और उनके विदेश मंत्रियों के बीच में जो वार्ता हुई है, उस वार्ता के जरा प्रमुख जो बिंदु हैं उस पर गौर करते हैं। इन चारों देशों के विदेश मंत्रियों ने हिंद प्रशांत क्षेत्र में क्षेत्रीय स्थिरता एवं समृद्धि में वृद्धि के लिए जहां संपर्क को बढ़ाने पर बल दिया, वहीं ढांचागत विकास या अवसंरचनात्मक विकास या इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण पर भी उनका बल रहा। साथ ही साथ साइबर और समुद्री सुरक्षा मतलब मैरीटाइम सिक्योरिटी को बढ़ाने की भी बात की गई और आतंकवाद के विरुद्ध समन्वित प्रयास पर बल दिया गया। उसके अलावा कोविड महामारी के समाधान के लिए जो उपाय सुझाने की बात की गई, उसमें भी साझा प्रयास पर बल रहा। साथ ही कोविड महामारी को समाप्त करने के लिए, रोकने के लिए जो टीकों का विकास किया जाएगा तो वो टीके सस्ते हो, जो दवाइयां हैं उन दवाइयों तक आम लोगों की पहुंच हो, साथ ही साथ चिकित्सा उपकरणों तक आम लोगों की पहुंच हो, तो यह सुनिश्चित हो, इसके लिए भी समन्वित प्रयास की बात की गई। अब यह लगता है कि क्वाड में शामिल जितने देश हैं वह क्वाड को लेकर काफी गंभीर है, लेकिन क्वाड में एक देश है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, और संपादकीय के अनुसार अमेरिका के नजरिए पर गौर करना आवश्यक है। वह इसलिए कि अमेरिका के विदेश मंत्री ने जो बयान दिया है, उस बयान से यह स्पष्ट होता है कि, कि अमेरिका क्वाड को एक माध्यम के रूप में देख रहा है और वह माध्यम है हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन की आक्रामकता को चुनौती देने के रूप में।
अमेरिका के विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने यह बात कही है कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में शोषण, भ्रष्टाचार और जोर जबरदस्ती को रोकने में क्वाड के देशों के मध्य जो सहयोग है वह काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। उसके अलावा माइक पॉम्पियो ने उल्लेख किया जो एलएसी पर गतिरोध है उसका और जो चीन की आक्रामकता है दक्षिण पूर्वी चीन सागर में उसकी। तो अब अगर हम अमेरिकी नजरिए की बात करें तो ऐसा लगता है क्या कि जो क्वाड का गठबंधन है, यह जो क्वाड है उसमें मुक्त और खुले हिंद प्रशांत क्षेत्र की वकालत अमेरिका नहीं कर रहा है, बल्कि अमेरिका का जो नजरिया है वह ऐसा है कि क्वाड एक सैन्य गठबंधन होगा। किसके विरुद्ध? चीन के विरुद्ध। अब अमेरिका के इस नजरिए को भारत नजरअंदाज नहीं कर सकता है। देखिए, जापान और ऑस्ट्रेलिया की स्थिति भारत से भिन्न है, क्योंकि जापान और ऑस्ट्रेलिया अमेरिका के सहयोगी हैं, उसके गठबंधन से बंधे हुए हैं। जबकि इन 70 वर्षों में, मतलब स्वतंत्रता प्राप्ति के 70 वर्षों में भारत रणनीतिक रूप से स्वायत्त रहा है और भारत के जो भी समस्याएं रही हैं, चाहे वो वैदेशिक नीति के संदर्भ में हो, चाहे वह पड़ोसी देशों के संदर्भ में हो, तो भारत ने अपनी समस्या के समाधान को हमेशा द्विपक्षीय आधार पर सुलझाने पर बल दिया है। वहीं भारत हमेशा से हिंद प्रशांत क्षेत्र में स्वतंत्र एवं मुक्त नौवहन के प्रति प्रतिबद्धता जताई है। तो मतलब यहां पर यह है कि क्वाड में या जो क्वाड की वार्ता चल रही है उसमें भारत की रणनीति स्वायत्त रहनी चाहिए। यहां स्वायत्त रणनीति का अर्थ यह है कि भारत जहां अंतर्राष्ट्रीय नियमों और कानूनों का पालन करता है, वहीं भारत अपनी संप्रभुता को भी बनाए रखता है। इसीलिए यहां पर स्वायत्त रणनीति रणनीति का प्रयोग किया गया है। तो मतलब यहां पर यह है कि स्वायत्त रणनीति, तो हमेशा भारत क्वाड वार्ता में इस स्वायत्त रणनीति का प्रयोग करे और क्वाड में जितना महत्वपूर्ण स्थान अन्य देशों का है उतना ही महत्वपूर्ण स्थान भारत का है और भारत का अन्य तीनों देशों के साथ एक समान स्थिति है। वहीं अगर हम बात करें भारत के विदेश मंत्री की, तो डॉक्टर जयशंकर ने भी यह स्पष्ट किया है कि हमारा उद्देश्य इस क्षेत्र में सभी देशों के वैधानिक एवं महत्वपूर्ण आर्थिक हितों तथा सुरक्षा को सुदृढ़ करना है। तो इस संपादकीय में हाल में जो क्वाड की बैठक हुई है टोक्यो में, उस पर एक नजर डाला गया। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर। हमारा दूसरा जो संपादकीय है उसका शीर्षक है the hole in the middle और इसका आधार है 2020 का भौतिकी नोबेल पुरस्कार।
यह जो नोबेल पुरस्कार दिया गया है वो ब्लैक होल की खोज पर आधारित है और यह नोबेल पुरस्कार दिया गया है रोजर पेनरोज, रेनहार्ड जेंजेल और एंड्रिया घेस को। यह जो ब्लैक होल शब्द है, इस शब्द को प्रचलित किया 1967 में अमेरिकी खगोल शास्त्री जॉन व्हीलर ने। और अगर हम ब्लैक होल की बात करें तो अंतरिक्ष में यह एक ऐसा क्षेत्र है जहां गुरुत्वाकर्षण का खिंचाव काफी मजबूत होता है, इतना मजबूत कि वहां से प्रकाश भी नहीं गुजर सकता। अब जरा हम इन भौतिक विज्ञानियों के द्वारा जो अध्ययन किया गया है उस पर एक नजर डालते हैं। रोजर पेनरोज रोजर पेनरोज ने 1960 के दशक में गणितीय तरीकों का आविष्कार किया और यह जो गणितीय तरीकों का उन्होंने आविष्कार किया उसका उद्देश्य यह था कि सापेक्षता का जो सामान्य सिद्धांत है उस सापेक्षता के सामान्य सिद्धांत में जिस ब्लैक होल के गठन की बात की गई है उसको वह साबित कर सके। सापेक्षता का सामान्य सिद्धांत आखिर दिया किसने? आइंस्टीन ने 1915 ईस्वी में। और जब आइंस्टीन ने 1915 में सापेक्षता का सामान्य सिद्धांत दिया तो ठीक उसके कुछ महीनों के बाद कार्ल स्वार्टचिल्ड उन्होंने एक सॉल्यूशन को पब्लिश किया और उस सॉल्यूशन में उन्होंने जो प्रदर्शन किया वह प्रदर्शन किसका था? सिंगुलरिटी का। यह आखिर है क्या? तो यह एक एक आयामी बिंदु, जैसा कि आप चित्र में यहां पर देखिए, यह क्या है? यह एक आयामी बिंदु होता है जहां कि अत्यधिक द्रव्यमान होता है और यहां पर घनत्व और गुरुत्व वह दोनों अनंत होते हैं और भौतिकी के नियम यहां पर कार्य नहीं करते हैं। और इसी को आज क्या नाम देते हैं? इवेंट हॉरिजॉन। और ये इवेंट हॉरिजॉन क्या है? या ब्लैक होल के अराउंड, यहां पर देखें ये जो इवेंट हॉरिजॉन यहां इस चित्र में देखें कि जो ब्लैक होल के अराउंड यह एक काल्पनिक रेखा है जिससे प्रकाश नहीं गुजर सकती है। हालांकि आइंस्टीन के सापेक्षता के सामान्य सिद्धांत को पुष्ट करने के लिए बाद में कई समाधान या सॉल्यूशंस आए, लेकिन एस्ट्रोफिजिक्स की अवधारणा पर जब उनको कसा गया तो उनकी वास्तविकता संदिग्ध लगी और इसी संदिग्धता को दूर किया पेनरोज ने। पेनरोज ने गणितीय तरीके के द्वारा सामान्य रूप से ब्लैक होल के निर्माण की स्थिति को स्पष्ट किया। इतना ही नहीं, पेनरोज ने जो अध्ययन किया उसने एक वातावरण का निर्माण किया। किस बात का? तो सुपर मैसिव ब्लैक होल्स के ऑब्जर्वेटरी अध्ययन के लिए। मतलब ये कि पेनरोज ने जो अध्ययन किया उसने एक संकेत दिया और संकेत दिया इस बात का कि सुपर मैसिव ब्लैक होल्स का ऑब्जर्वेटरी अध्ययन किया जा सकता है। और यही काम किया किसने? रेनहार्ड गेंजेल और एंड्रिया गेज ने।
तो इन दोनों ने क्या किया है? इन दोनों ने मतलब रेनहार्ड गेंजेल और एंड्रिया गेज ने आकाश गंगा के केंद्र में सुपर मैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट की खोज की है। इन्होंने यह बताया है कि आकाश गंगा के केंद्र में अत्यधिक घनत्व वाला एक क्षेत्र है और यह क्षेत्र वास्तव में है क्या? यह है ब्लैक होल। देखिए 1960 के दशक के अंत तक यह स्पष्ट हो चुका था कि जो हमारी आकाश गंगा है, उस आकाश गंगा के केंद्र में एक क्षेत्र है जिसका नाम क्या दिया गया? सेगिटेरियस ए या धनु ए, वह स्थित है। और पृथ्वी से उसकी दूरी कितनी है? 26,000 प्रकाश वर्ष। तब रेनहार्ड गेंजेल और एंड्रिया गेज ने 1990 के दशक में जब टेलीस्कोप और उपकरण विकसित हो चुके थे और उनका विकास इस स्तर का हो चुका था कि यह जो क्षेत्र है सेगिटेरियस ए या धनु ए, उसका वो अध्ययन कर सके, तो दोनों ने इस क्षेत्र के अध्ययन के लिए एक स्वतंत्र समूह का निर्माण किया और चिली और हवाई पर स्थित जो वैधशाला है वहां पर उनका अध्ययन प्रारंभ हुआ। तीन दशकों तक इनके ग्रुप ने 30 तारों का अध्ययन किया और ये जो 30 तारे हैं, इन 30 तारों का उन्होंने एक नाम दिया, क्या नाम दिया? S2। और उन्होंने यह पाया कि यह जो S2 है, मतलब 30 तारों का जो ग्रुप है, तो उनका एक विशिष्ट कक्षा है। उन्होंने यह पाया कि ये जो सितारे हैं, ये जो स्टार्स हैं, वो दीर्घ वृत्ताकार, मतलब जो कैपलर कक्षा है, अंडाकार, तो ये उसका पालन करते हैं। तो इसका अर्थ क्या निकलता है? इसका अर्थ यह निकलता है कि एक केंद्रीय केंद्रित द्रव्यमान वस्तु है। वह क्या है? वह सुपर मैसिव ब्लैक होल्स। तो कुल मिलाकर क्या अभी तक हमें पता चला है? हमें यह पता चला है कि ब्लैक होल के अध्ययन के लिए 1960 के दशक में रोजर पेनरोज ने सैद्धांतिक आधार दिया और 1990 के दशक से प्रारंभ रेनहार्ड जेंजेल और एंड्रिया गेज के अवलोकन ने उसे क्या दिया? उस ब्लैक होल को भी एक व्यवहारिक आधार दिया। यही कारण है कि तीनों को संयुक्त रूप से भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तो अभी तक हमने दो संपादकीय पर विस्तार पूर्वक नजर डाली है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे संपादकीय की ओर। यह रहा हमारा तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है आंदोलन की जगह और इसका आधार है शाहीन बाग प्रदर्शन पर सुप्रीम कोर्ट का निर्णय। अब हमें यह पता है कि नागरिकता संशोधन कानून मतलब सीएए से जुड़े मुद्दे पर शुरू हुए आंदोलन के दौरान दिल्ली के शाहीन बाग में नोएडा से जोड़ने वाली सड़क पर प्रदर्शनकारियों के एक समूह ने धरना दिया था।
वह 100 दिन से भी ज्यादा चला। इस बीच सरकार की ओर से रास्ते को खोलने की कोशिश जारी रही, मगर इस पर सहमति नहीं बन सकी। जबकि दूसरे नागरिक समूहों की ओर से दिल्ली नोएडा की सड़क को खोलने की मांग की जा रही थी। यह रास्ता बंद होने की वजह से दोनों ओर के लोगों को दूसरे रास्ते से लंबा सफर तय करना पड़ता था, जिसमें काफी वक्त लगता था। लेकिन प्रदर्शनकारी अपनी मांगे पूरी होने तक धरना स्थल से हटने पर राजी नहीं हुए। फिर मार्च में कोरोना महामारी के संक्रमण के मद्देनजर पूर्णबंदी और धारा 144 लागू करने की घोषणा हुई और उसके बाद यह प्रदर्शन भी तब खत्म हुआ था। तो इसी शाहीन बाग प्रदर्शन पर सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है। देखिए सुप्रीम कोर्ट ने क्या बात कही है। सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही है कि संविधान में विरोध और असहमति इन दोनों का अधिकार दिया गया है, लेकिन इस अधिकार के साथ-साथ यह भी आवश्यक है कि संविधान में जो दिए गए कर्तव्य है उसके मध्य सामंजस्य बिठाया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही कि यह सही है कि लोकतंत्र और असहमति का सह अस्तित्व है, परंतु विरोध प्रदर्शन का निश्चित स्थान होना चाहिए। इस तर्क को स्वीकार नहीं किया जा सकता कि विरोध करने के लिए बड़ी संख्या में लोग कहीं भी और कभी भी जुट सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही कि शाहीन बाग में प्रदर्शन कर रहे लोगों से बातचीत के लिए जिन दो सदस्यीय वार्ताकार को भेजा गया था, तो उनके अनुसार जो शाहीन बाग में प्रदर्शन चल रहा था वह नेतृत्वहीन हो चुका था, उसमें नेतृत्व की कमी हो चुकी थी और उसमें जितने लोग जुड़े हुए थे उसमें से कुछ के अपने अपने हित थे। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह बात भी कही कि प्रशासन जब ऐसी स्थिति का सामना कर रहा हो तो इससे निपटने के लिए प्रशासन को खुद कदम उठाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही कि शाहीन बाग इलाके को प्रदर्शनकारियों से खाली कराने के लिए दिल्ली पुलिस को कार्रवाई करनी चाहिए थी। ऐसी हालात में प्राधिकारियों को खुद कदम उठाना चाहिए था। वे अदालत की आड़ नहीं ले सकते, ना ही अपनी प्रशासनिक गतिविधि के लिए अदालत से समर्थन मांग सकते हैं। अदालत किसी कदम की वैधानिकता पर फैसला करती है। प्रशासन को बंदूक चलाने के लिए कंधा देना अदालत का काम नहीं है। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने जितनी भी बातें कही है शाहीन बाग प्रदर्शन पर, तो इसका अर्थ यहां पर यह निकलता है कि सार्वजनिक बैठक या विरोध प्रदर्शन का एक निर्दिष्ट या विशिष्ट क्षेत्र होना चाहिए। उसके अलावा यह भी अर्थ निकलता है कि जब व्यक्ति, व्यक्ति समूह अपने अधिकारों का प्रयोग कर रही हो तो उसका प्रयोग उस सीमा तक ही उचित माना जाएगा जहां तक कि दूसरों के अधिकार न छिन जाएं या दूसरे अपने अधिकारों से वंचित न हो जाएं। वहीं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो निर्णय दिया गया है उस पर एक दूसरा पक्ष भी है। वह पक्ष क्या है? वह पक्ष यह है कि अच्छा तो यह होता है कि जो फैसला सर्वोच्च न्यायालय ने अभी दिया है, सर्वोच्च न्यायालय यह फैसला पहले दे देता। आखिर क्या जरूरत थी सर्वोच्च न्यायालय को वार्ताकार भेजने की? क्यों ऐसा? इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट ने जब वार्ताकारों को वहां भेजा तो इससे प्रदर्शनकारियों का मनोबल बढ़ा और लोगों की संख्या वहां पर बढ़ती चली गई। तो दिल्ली पुलिस उन प्रदर्शनकारियों के विरुद्ध कार्य करने में हिचकिचा रही थी। वहीं सुप्रीम कोर्ट क्या कहती है कि अनिश्चित काल के लिए सार्वजनिक स्थल पर प्रदर्शन नहीं किया जा सकता है। तो इसका अर्थ क्या लगाया जाए? क्या कुछ समय के लिए सड़क और रेल मार्ग को बाधित किया जा सकता है? उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने उस प्रवृत्ति की ओर अपना ध्यान नहीं दिया जिसमें कि जो प्रदर्शन होता है वह प्रदर्शन अपनी, अपने मार्ग से भटक जाता है। और उसके भटकने का कारण क्या होता है कि उसमें ऐसे संगठन शामिल होते हैं जिनका इरादा संदिग्ध होता है। और इसकी ओर इशारा भी किया गया है कि कुछ संगठन शामिल हुए थे शाहीन बाग प्रदर्शन के दौरान जिनकी गतिविधियां संदिग्ध थी, और अभी हाथरस में जो विरोध हो रहा है वहां भी ऐसे संगठन मौजूद दिख रहे हैं। तो निष्कर्षतः यह बात कही जा रही है कि असहमति, विरोध, आंदोलन, ये तीनों लोकतंत्र की खूबसूरती को बढ़ाते हैं, क्योंकि यह देश और समाज को निरंतर मजबूत करते हैं। लेकिन इसके साथ यह भी आवश्यक है कि व्यक्ति या समाज अपने अधिकारों के साथ कर्तव्य के मध्य सामंजस्य को स्थापित करें, क्योंकि इसी से लोकतांत्रिक दायरों का विस्तार होता है। तो कुल मिलाकर हमने आज तीन संपादकीय पर विस्तार पूर्वक अपनी नजर रखी, अपनी नजर डाली। देखते हैं आज का प्रश्न। प्रश्न है कि S2 निम्न में से क्या है? ए सुपरसोनिक मिसाइल, बी 30 तारों का समूह, सी नवीन खोजा गया धातु, डी कोविड वैक्सीन। तो इस प्रश्न के साथ ही इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.